Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.
Canada में कोरोना वायरस से 6,424 हलाकतें, मुतासर होने वाले अफराद की तादाद चौरासी हज़ार सात सौ हो गई। लॉकडाउन दुनिया भर की तरह कनाडा में ईद मुख्तलिफ़ तरीके से मनाई गई। कनाडा में एक एहतजाजी मुजाहरे के दौरान सियासी पनाह के मुतलाशी अफराद जो कोरोना के ख़िलाफ़ फ्रंट लाइन पर हैं, इन्हें कैनेडियन शहरियत देने का मुतालबा किया गया है। जस्टिन ट्रूडो की दुनिया के तमाम मुसलमानों को ईद की मुबारकबाद। कनाडा में बसने वाले मुसलमानों के खिदमत के जज्बे को काबिल सताइश करार दिया। अमेरिका में 28 साल बाद एक बार फिर तजुर्बाती एटमी धमाके करने पर गौर। अमेरिका ने उन्नीस सौ बानवे में अपना आखिरी तजुर्बाती एटमी धमाका किया था। भारत और बांग्लादेश में ईद उल फितर आज 25 मई को मनाई जा रही है, जबकि दुनिया भर में ईद उल फितर 24 को मनाई गई। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद पचपन लाख दो हज़ार सात सौ तीस हो चुकी है, जबकि इससे हलाकतें तीन लाख सैंतालीस हज़ार सात सौ इकसठ हो गईं। हेडलाइंस आपने जानी, अब खबरें तफसील के साथ।
Canadian वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो की जानिब से ऐलान किया गया है कि उनकी हुकूमत सूबों के साथ बातचीत कर रही है ताकि कनाडा में काम करने वाले हर वर्कर को ज़रूरत के तहत साल में एक बार दस दिन की पेड सिक लीव दी जा सके।
The government will continue discussions with the provinces without delay on ensuring that as we enter the recovery phase of the pandemic, every worker in Canada who needs it has access to 10 days of paid sick leave a year.
Daily briefing से खिताब करते हुए Canadian वज़ीर आज़म का कहना था कि Canadian शहरियों की जिम्मेदारी है कि वो अपनी और अतराफ़ में मौजूद लोगों का ख्याल करें और सेहत आमा के उसूलों पर अमल करें ताकि कोरोना वायरस के फैलाव को रोका जा सके। उनका कहना था कि मोहतात तरीके से मईशत और अवामी मकामात को खोलेंगे।
Everyone has a responsibility to themselves and to the people around them. So keep practicing physical distancing. This is how we protect ourselves, protect our loved ones, and protect the most vulnerable. Moving forward with reopening must happen gradually and carefully.
Canada में कोरोना वायरस से मुतासर होने वाले अफराद की तादाद चौरासी हज़ार सात सौ हो गई है, जबकि मुल्क भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद छः हज़ार चार सौ चौबीस तक जा पहुँची है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासर होने वाले अफराद की तादाद चौरासी हज़ार सात सौ हो गई है। मुल्क भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद छः हज़ार चार सौ चौबीस तक जा पहुँची है।
कनाडा में क्यूबेक सूबा कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासर हुआ है, जहां इस वक्त तक सैंतालीस हज़ार चार सौ ग्यारह कोरोना केसेस की तस्दीक हो चुकी है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद तीन हज़ार नौ सौ चौरासी तक पहुँच चुकी है। ऑन्टेरियो में कोरोना वायरस से पच्चीस हज़ार पाँच सौ अफराद मुतासर हुए हैं, जबकि हलाक होने वाले अफराद की तादाद तीन हज़ार नौ सौ चौरासी है। टोरंटो में शहरी इंतजामिया ने शहर के 850 पार्क शहरियों के लिए खोल दिए हैं। हुकूमती इदारों के सोशल डिस्टेंस कायम रखने के मुसलसल ऐलान के बावजूद पार्क्स खोलने के बाद अवाम का जम्मे गफीर पार्कों में निकल आया और सोशल डिस्टेंस कवानीन का बिल्कुल ख्याल नहीं रखा। अवाम की इस लापरवाही और गफलत पर शहरी इंतजामिया और आला हुक्काम ने बरहमी का इजहार करते हुए सख्त सरजनिश की है। सूबे के प्रीमियर डग फोर्ड ने ट्रेनी बिल बोर्ड्स पार्क में लोगों के हुजूम पर नाराजगी का इजहार किया और इस मंजर का मवाजना रॉक कॉन्सर्ट से किया। उन्होंने कहा कि शहरियों की जानिब से इस कदर गफलत से बड़ा नुकसान हो सकता है। ताहम पार्क्स में वॉशरूम न खुलने के सबब वहां आने वालों को शदीद परेशानी का सामना करना पड़ा, जबकि बड़ी तादाद में शहरियों के पार्क्स में आने से जाबजा गंदगी के ढेर लग गए, जिसके सबब वहां रहने वालों को परेशानी का सामना करना पड़ा। अल्बर्टा में छः हज़ार आठ सौ साठ अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हुए हैं, जबकि एक सौ पैंतीस अफराद कोरोना वायरस के बायस हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में अब तक दो हज़ार पाँच सौ सत्रह अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद एक सौ सत्तावन है।
दुनिया भर की तरह कनाडा में भी लॉकडाउन ने मुसलमानों को मुख्तलिफ अंदाज में ईद मनाने पर मजबूर किया, जबकि इस बार की ईद मुख्तलिफ तरीके से मनाई गई। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
दुनिया भर की तरह कनाडा में भी लॉकडाउन ने मुसलमानों को मुख्तलिफ अंदाज में ईद मनाने पर मजबूर किया, जबकि इस बार की ईद मुख्तलिफ तरीके से मनाई गई। रमज़ान मुबारक के रोज़े रखने के बाद ईद का दिन जब मुसलमान इकट्ठे होकर नमाज ईद अदा करते हैं, इसके बाद दोस्तों घर वालों के साथ दावतें की जाती हैं और लोग एक दूसरे के घरों पर जाते हैं और मिठाई, केक और दीगर तहाइफ एक दूसरे को देते हैं। ताहम कोरोना वायरस के सबब दुनिया के अक्सर ममालिक की तरह कनाडा में भी सूरत हाल मुख्तलिफ है। समाजी दूरी पर अमल दरामद लाजमी करार दिया गया है। मसाजिद बंद हैं, बड़े इज्तिमाआत पर पाबंदी है। अक्सर लोगों ने रमज़ान मुबारक भी अकेले गुजारा और ईद की खुशियाँ भी अकेले मनाई।
कनाडा में एक एहतजाजी मुजाहरे के दौरान सियासी पनाह के मुतलाशी अफराद जो कोरोना के खिलाफ फ्रंट लाइन पर हैं, इन्हें Canadian शहरियत देने का मुतालबा किया गया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा में एक एहतजाजी मुजाहरे के दौरान सियासी पनाह के मतलाशी अफराद जो कोरोना के खिलाफ फ्रंट लाइन पर हैं, उन्हें Canadian शहरियत दी जाए। कम्युनिटीज़ की बढ़ती हुई तादाद वकला और सियासी रहनुमाओं ने हुकूमत से एक्शन का मुतालबा किया है। सौ से ज़ायद अफराद Canadian वज़ीर आज़म के दफ्तर के बाहर जमा हुए, जो मास्क पहने हुए और प्ले कार्ड्स और हैटी के झंडे उठाए हुए थे। क्यूबिक में सियासी पनाह के अक्सर मतलाशी अफराद का ताल्लुक हैटी से है। मुजाहिरीन का कहना था कि उन अफराद को Canadian शहरियत दी जाए जो हमारे लिए और हमारे बुजुर्गों के लिए मेहनत कर रहे हैं। हुकूमत हमारे कारकुनों की कुर्बानियों को तस्लीम करे। सेहत के बहरान की कनाडा के सबसे ज़्यादा मुतासर होने वाले सूबे क्यूबिक में सियासी पनाह के मुतलाशी गैर यकीनी हैसियत और अफराद के मईशत में किरदार पर रोशनी डाली है। ऐसे अफराद मीट पैकिंग प्लांट्स और गोदामों में तवील अरसे तक काम करते हैं या तवील मुद्दती निगहदाश्त वाले घरों में उम्र रसीदा अफराद की खिदमत करते हैं। ऐसी कम तनख्वाहों वाली मुलाजमतों में गुजारा करना मुश्किल होता है। ताहम ये लोग डी प्रोटेक्शन का सिलसिला दोबारा शुरू होने के बाद कनाडा में नहीं कर सकेंगे।
Canadian वज़ीर आज़म का कहना था कि इस साल कोरोना के बायस कई त्यौहार घरों में और ऑनलाइन मनाए जा रहे हैं। मुसलमानों की खिदमात का सबको एतराफ़ करना होगा। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
Canadian वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने दुनिया के तमाम मुसलमानों को ईद की मुबारकबाद दी है। Canadian वज़ीर आज़म ने अपने वीडियो पैगाम का आगाज़ अस्सलाम वालेकुम से किया और कोरोना के दौरान Canadian मुसलमानों की मदद के जज्बे को सराहा।
Muslims in Canada and around the world will celebrate Eid al-Fitr. Eid al-Fitr marks the end of Ramadan, a month of fasting and prayer. It's a time to give thanks and show compassion and generosity to those in need.
उनका कहना था कि कनाडा में बसने वाले मुसलमानों की खिदमत का जज्बा काबिल सताइश है। उनका कहना था कि मुसलमानों की खिदमत का सबको एतराफ़ करना होगा। उन्होंने कहा कि रमज़ान के आखिर में मुसलमानों के लिए ईद खुशी है और मुसर्रत का त्यौहार है। इस साल कोरोना के बायस कई त्यौहार घरों में और ऑनलाइन मनाए जा रहे हैं। उनका मजीद कहना था कि इस मौके पर ज़रूरतमंदों को याद भी रखा जाता है और एक दूसरे से मुलाकात की जाती है। ताहम इस बार ईद कुछ अलग है और लोग अपने अपने घरों में ईद मना रहे हैं ताकि कोरोना वबा से ख़ुद को और दूसरों को महफूज रख सकें। Canadian वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने ट्वीट में तैयारा हादसे पर इजहार अफसोस करते हुए कहा कि पाकिस्तान से आने वाली खबर अलमनाक है। तमाम फैमिलीज़ और दोस्त जिन्होंने हादसे में अपनी जानें दी हैं और मुतासरीन सबके लिए दुआगो हैं।
ट्रंप इंतज़ामिया ने एक हालिया इजलास में एक बार फिर से तजुर्बाती एटमी धमाके करने पर गौर किया है ताकि रूस और चीन को मौसर तंबीह की जा सके। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अमरीकी अखबार वाशिंगटन पोस्ट के मुताबिक ट्रंप इंतजामिया ने एक हालिया इजलास में एक बार फिर से तजर्बाती एटमी धमाके करने पर गौर किया है ताकि रूस और चीन को मौसर तंबीह की जा सके। वाशिंगटन पोस्ट के मुताबिक पंद्रह मई के रोज़ ट्रंप इंतजामिया के एक आला सतह के इजलास में जल्द ही तजर्बाती एटमी धमाके करने पर भी गौर किया गया। वाज़ेह रहे कि अमरीका ने उन्नीस सौ बानवे में अपना आखिरी तजर्बाती एटमी धमाका किया था, लेकिन तब तक वो एक हज़ार बत्तीस एटमी धमाके कर चुका था, जिनमें दूसरी जंग अजीम के दौरान उन्नीस सौ पैंतालीस में जापानी शहरों हिरोशिमा और नागासाकी को तबाह करने वाले दो एटमी बमों के धमाके भी शामिल थे। तज्जिया निगारों का कहना है कि अगर अमरीका ने आने वाले दिनों या महीनों में एक बार फिर से तजर्बाती एटमी धमाके शुरू कर दिए तो इससे दुनिया में एक नई और पहले से ज़्यादा शदीद एटमी दौड़ शुरू होने का खतरा है। ऐसी सूरत में न सिर्फ सोवियत यूनियन और चीन बल्कि एटमी सलाहियत रखने वाले दीगर ममालिक भी खामोश नहीं बैठेंगे और मुमकिन तौर पर वो भी अपने एटमी बमों के तजर्बाती धमाके एक बार फिर शुरू कर सकते हैं।
भारत और बांग्लादेश में ईद उल फितर आज 25 मई को मनाई जा रही है। भारत में लॉकडाउन और नमाज ईद की इज्तिमाआत पर पाबंदी के बायस शहरियों ने घरों पर नमाज ईद अदा की। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
भारत और बांग्लादेश में ईद उल फितर आज 25 मई को मनाई जा रही है। भारत में लॉकडाउन और नमाज ईद के इज्तिमाआत पर पाबंदी के बाद शहरियों ने घरों पर नमाज ईद अदा की, जबकि बांग्लादेश में ईद से एक रोज़ पहले लॉकडाउन में नरमी करते हुए कार में सफ़र की इजाज़त दे दी गई थी। ईद उल फितर के मौके पर भारतीय वज़ीर आज़म और कांग्रेस के रहनुमा राहुल गांधी ने मुसलमानों को मुबारकबाद दी और पैगाम जारी किया। भारतीय वज़ीर आज़म ने सोशल मीडिया पर ईद उल फितर की मुबारकबाद दी। उन्होंने भाईचारे और लोगों की सेहत से मुतालिक पैगाम भी लिखा। इसके अलावा कांग्रेस के रहनुमा राहुल गांधी ने भी सोशल मीडिया पर ईद उल फितर की मुबारकबाद दी है। भारत में उलमा ने भी शहरियों से लॉकडाउन की सूरत हाल में नमाज ईद घरों पर अदा करने का कहा था।
दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद पचपन लाख दो हज़ार सात सौ तीस हो चुकी है, जबकि इससे हलाकतें तीन लाख सैंतालीस हज़ार सात सौ इकसठ हो गई। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद पचपन लाख दो हज़ार सात सौ तीस हो चुकी है, जबकि इससे हलाकतें तीन लाख सैंतालीस हज़ार सात सौ इकसठ हो गई। अमरीका में कोरोना वायरस से अब तक निन्यानवे हज़ार तीन सौ अफराद मौत के मुंह में पहुंच चुके हैं, जबकि इससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद सोलह लाख छियासी हज़ार चार सौ छत्तीस हो चुकी है। कोरोना वायरस से रूस में कुल अमवात तीन हज़ार पाँच सौ इकतालीस हो गई, जबकि इसके मरीजों की तादाद तीन लाख चवालीस हज़ार चार सौ इक्यासी हो चुकी है। तुर्की में कोरोना वायरस से जाँ बहक होने वालों की तादाद चार हज़ार तीन सौ चालीस हो गई, जबकि कोरोना के कुल केसेस एक लाख छप्पन हज़ार आठ सौ सत्ताईस हो गए। भारत में कोरोना वायरस से चार हज़ार चौबीस हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासरा मरीजों की तादाद एक लाख अड़तीस हज़ार नौ सौ सत्रह हो गई। चीन जहां दुनिया में कोरोना का पहला केस सामने आया था, वहां कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद बयासी हज़ार नौ सौ पिचासी और उससे अमवात चार हज़ार छः सौ चौंतीस हो गई हैं। सऊदी अरब में कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात तीन सौ नब्बे रिपोर्ट हुई हैं, जबकि इसके मरीजों की तादाद बहत्तर हज़ार पाँच सौ साठ तक जा पहुंची है।
अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
YouTube पर TAG TV का चैनल Subscribe कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे।